देखिए, अंडे में से एक बच्चा निकलने के लिए तैयार है। देखिए, नीचे यहाँ पर मैंने खड़ू लगा दिया है ताकि मुंगिया और कीड़े ना आ सके और इटकर जमाए वाले हैं। इटकर के ऊपर इस तरीके से टोकरा रखिए। थैले को अंदर रखते हैं हम। देखिए, थैला जमा दिया है मैंने। अब इसमें अंडे जमाने वाला हूँ मैं। देखिए, अंडे हैं। और अंडे जमाने के बाद मुर्गी को बिठा दीजिए। मुर्गी बीस वे दिन से, यानी कि बीस दिन के बाद अंडों में से बच्चे निकलने लगेंगे। बीसवें दिन से कुछ बच्चे निकलते हैं, इक्कीसवें दिन को पूरे अंडे में से बच्चे निकल जाते हैं। यहाँ देख सकते हैं हमारे मुर्गी के अंडे यहाँ पर रखे हुए हैं। हमारी मुर्गी यहाँ पर बैठ के थी, वो मुर्गी को हमने अभी छोड़ा है। दिन में से दो टाइम हम छोड़ते हैं मुर्गी को, आधा घंटा, दस मिनट, बीस मिनट खाने के लिए। और दोस्तों, मुर्गी के इस अंडों में से बच्चे निकलने वाले हैं जल्द ही, क्योंकि 21 दिन या बीस, बीसवें दिन से ही मुर्गी के अंडों में से बच्चे निकलते हैं और इक्कीसवां दिन होने वाला है। और कुछ अंडे हमने यहाँ पर रखे हैं। यहाँ पर अंडों में से देखिए, यहाँ पर थोड़ा टीच, टीचे हुए अंडे। इसका ये मतलब है कि बच्चे अंदर से अंडों को फोड़ रहे हैं। और दोस्तों, धुपकाले के मौसम में आपको इस इतना अंडे का जो मुंह है उतना फोड़ दीजिए ताकि बच्चों को सांस ले ले सके। देखिए, अंडे इस तरीके से टीचते हैं और ये ये इसका मतलब ये होता है बच्चा इसमें बना हुआ है और बच्चा निकलने के लिए तैयार है। तो अपने को यहाँ पर अंडे डटरते हैं धुपकाले के मौसम में, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से कर दीजिए ताकि बच्चा सांस ले सके और डटर के अंदर के अंदर मरे ना। और इस तरीके से लकड़ी से आराम से करिए और ज़्यादा अंदर मत टुचाइए लकड़ी को, क्योंकि बच्चे को लग सकता है और बच्चा डैमेज यानी कि उसको नुकसान हो सकता है। ऊपर अधर अधर इस तरीके से आपको अंडे की झिल्ली निकालना होगा ताकि बच्चा झिल्ली में से उसकी जो चोंच है तो उसको सांस मिल सके, सांस ले सके वो, क्योंकि धुपकाले के मौसम में अंडे डटर जाते हैं। डटरने का मतलब ये है कि क्योंकि बच्चे निकल नहीं पाते, बहुत से बच्चे अंडे में अटक जाते हैं, तो इसलिए हमको धुपकाले के मौसम में जो मुर्गी के अंडे टिचते हैं तो टिचने के जगह पे वो इतना उसका सुराख कर दीजिए अंडे को ताकि वो सांस ले सके और अंडे सुराख तब करिए जब अंडा अंदर से बच्चा खुद से फोड़ा तो, और कुछ अंडे फोड़ते नहीं है बच्चे तो उस पर ध्यान रखिए। इक्कीसवें दिन को आवाज़ आने लगी अंडे में से तो आप ध्यान से अंडे को टिचा सकते हैं एक जगह से। और ब्लड निकलने लगा तो आप ज़्यादा टिचाइए मत, क्योंकि ब्लड निकलेगा ना तो बच्चे को भी नुकसान होता है। और जैसे कि वैसी मुर्गी के नीचे रख दीजिए और मुर्गी उसे गर्म करके अच्छा कर देती है। देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा दिख रहा होगा। और दोस्तों इस ये धूपकाले के मौसम में ज़्यादातर ऐसा होता है और कई अंडों जो डटर जाते हैं इसलिए ऐसा करना होता है, क्योंकि बच्चों को जो मुर्गी के Ando Main se bacche nikaalne वाले अंदर के, तो वो सांस लेने में इन्हें आसानी होती है और जो जल्द ही निकलने वाले हैं तो वो अंदर के अंदर दम घुटने की वजह से मरते नहीं है। तो इस इस तरीके से सुराख बना दीजिए जहाँ से मुर्गी का बच्चा टीच मारकर फोड़ा था। यहाँ पर मुर्गी को हमने बिठाए हुए हैं और देख सकते हैं बीसवां दिन है आज का और मुर्गी के Ando Main se bacche निकल रहे हैं और कल और मुर्गी के Ando Main se bacche निकलेंगे। देखिए इसका पर मैं उठा के बताता हूँ आपको। देखिए ये ये जो ब्लैक ब्लैक दिख रहे हैं। देखिए इस साइड तीन अंडे हैं और इस इस तरीके से मुर्गी के जो अंडे पे है इस तरीके से टीच मारे हुए होते हैं। देखिए ये अंडों पे भी टीच मारे हुआ है ये यहाँ पर, और ये और एक अंडा है हमारे पास, ये देखिए। तो ये इतने से अभी फोड़ते फोड़ते कभी खून निकलने लगा साइड से, ज़्यादा फोड़ गया तो तो ज़्यादा फोड़िए मत, क्योंकि वो अंडा पूरी तरीके से सूखा नहीं होता है अंदर से। और तीन अंडों को यहाँ पर फोड़े हैं और एक अंडा अभी बाकी है, इसको भी हम ऊपर की मदद से यहाँ से निकालते हैं। देखिए इसको भी हमने फोड़ दिया है। अब इस तरीके से ये अंडों को अंदर रख देना होगा आपको। ये अंडों को हम अंदर रख देते हैं।
देखिए अंडे में से एक बच्चा निकलने के लिए तैयार है। और देखिए ये बहुत ही ख़ास video आपको बता रहा हूँ, क्योंकि कई लोगों को ऐसे video देखने को नहीं मिलते हैं। और देखिए ये आधा अंडा मैंने इसमें जो डटर जाता है, बहुत से अंडे में से बच्चे निकलने वाले रहते हैं, वो कुछ निकल जाते हैं और कुछ अंडों में डटर जाते हैं। तो अपने को इस तरीके से बच्चा अटक गया तो आराम आराम से टक्कर खोलकर हमें निकालना होता है। देखे आपने कितना सुंदर बच्चा है, वाह, बहुत ही प्यारा बच्चा है मुर्गी का। और इसे जल्द से जल्द रख दीजिए मुर्गी के नीचे ताकि ये और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए, क्योंकि ठंड बसती है ऐसे बच्चों को। देखिए कैसा काँप रहा है। हम्म, हम्म। देखिए मैंने यहाँ पर चावल डाला है, इसमें ये चावल मुर्गी भी खाएंगे और थोड़े बच्चों को खिलाएंगे दूसरे अंडों में से बच्चे निकले तक, दूसरे अंडों में से बच्चे निकले तक, क्योंकि कुछ अंडों में से बच्चे बीसवें दिन को निकल जाते हैं, कुछ अंडों में से इक्कीसवें दिन को निकलते हैं। अब दोस्तों लोगों के जहन में एक बड़ा सवाल खड़े हो रहा है, हो रहा होगा, क्योंकि दोस्तों मुर्गी के जो अंडे होते हैं, मुर्गी के अंडों में से बच्चे धूपकाले के मौसम में, धूप का जो मौसम होता है, गर्मी का मौसम होता है, उस गर्मी के मौसम में मुर्गी के अंडों में से बच्चे नहीं निकलते हैं, ऐसा लोग कई लोगों का मानना है। तो दोस्तों वो भी आपको बहुत ही डिटेल्स में बोलता हूँ, पूरा ध्यान से सुनिए, क्योंकि दोस्तों गर्मी के मौसम में मुर्गी के जो अंडे होते हैं वो आप कहीं भी बाहर रख देते हैं तो गर्म जो मौसम होता है, गर्मी उसको लगती है तो अंडे ख़राब हो जाते हैं। अंडे में से, मुर्गी के अंडों में से आपको बच्चे निकालना है तो वो अंडों को आपके पास फ्रिज होगा, फ्रीजर में रखिए। फ्रीजर में उसे तब तक रखिए जब तक आपको मुर्गी के पूरे अंडे आपके पास जमा नहीं हो जाते। वो अंडों को पूरा आप फ्रीजर में रखिए और फ्रीजर में रखने के बाद मुर्गी को आपको जब बिठाना है तो वो अंडों को आपको ब-, आठ से नौ घंटे बाहर रखिए पहले, मुर्गी को बिठाने के पहले। फ्रीजर में से अंडे निकालिए, फ्रीजर में से अंडे निकालने के बाद आठ से नौ घंटे बाहर रखिए। बाहर रखने के बाद फिर वो मुर्गी के अंडों को ले जाइए, मुर्गी को उसके ऊपर फिर बिठाइए। तो अंडों में से बिल्कुल आपके गर्मी के मौसम में भी अंडों में से बच्चे निकलेंगे। ये video ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, video पसंद आया होगा तो लाइक करिए और चैनल को आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो सपोर्ट करके हमें comment करके आप बता सकते हैं video कैसा लगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इस video को दोस्तों में व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करिए चैनल को सपोर्ट करने के लिए। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को नीचे लाल बटन आपको या ब्लैक बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब बटन, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।